Hello student, welcome to our YouTube channel ICSE Math. हमने स्टार्ट कर रखा है भाई Geometrical Construction चैप्टर 19 एक ही एक्सरसाइज, जिसका अभी तक हमने क्वेश्चन नंबर 9 तक कर लिए थे। आज क्वेश्चन नंबर 10 हम शुरू करने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 10 के अंदर हमें क्या बोला भाई, यहाँ पर हमें दिया कंस्ट्रक्ट करना एक पैरेललोग्राम जिसका नाम है P Q R S, in which Q R की वैल्यू हमें 4.7 दी है, एंगल क्यू हमें 120 डिग्री ड्रॉ करना है और पी क्यू की वैल्यू हमें 2.8 सेंटीमीटर दी है। तो कंस्ट्रक्शन में देखते हैं सबसे पहले हमें क्या करना होगा, यहाँ पे ड्रॉ करनी होगी एक लाइन सेगमेंट जिसकी लेंथ कितनी है अभी 4.7 सेंटीमीटर है और उसका नेम होगा क्यू आर। ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे यहाँ पर भाई स्केल की हेल्प से ड्रॉ कर लेते हैं कि यहाँ पर लाइन, देखते हैं भाई कैसे करेंगे इसको। तो यहाँ पर हमारे पास स्केल, उसकी हेल्प से हम यहाँ पे ड्रॉ कर लेंगे भाई लाइन जिसकी लेंथ है 4.7, ये 4.5 6 और 7 यहाँ पे आ जाएगा अपने पास। ये हमने यहाँ पे लाइन ड्रॉ कर ली 4.7 की। ठीक है भाई, इसका नेम रख देते हैं यहाँ पे 4.7। उसके बाद 4.7 सेंटीमीटर हो जाएगा यहाँ पे। उसके बाद क्या करेंगे, हमने बनाना भाई यहाँ पर 120 डिग्री की लाइन है। क्या बनानी है यहाँ पे, 120 डिग्री की एक लाइन बनानी है, सॉरी 120 डिग्री का एक एंगल बनाना है क्यू के ऊपर। ठीक है भाई, यहाँ पर क्यू के ऊपर पॉइंट रखेंगे और यहाँ पे 120 डिग्री का एक एंगल बना देंगे। ठीक है भाई, ये हमारी आर्क होगी। इसके यहाँ पर हमारे पास ये हो जाएगा पॉइंट, यहाँ पे 60 डिग्री और यहाँ पर हो जाएगा ये 120 डिग्री। ठीक है भाई, अब 120 डिग्री हमने ड्रॉ कर दिया है यहाँ पर, जिसको हमने क्या करना है, नाम रख देते हैं इसका भाई। पहले इसको रफली भी यहाँ पे हमने वो करना है, कट करना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे यहाँ पर हम यहाँ पे रखा हमने इसको और ये हमने यहाँ पे एक रफली लाइन निकाल दी भाई यहाँ से ऐसे। ये हम यहाँ से इसको 120 डिग्री से रफली लाइन निकाल देंगे। ठीक है, और ये हमारी थी 4.7, थोड़ा ये टेढ़ा हो चुका भाई, थोड़ा सा इसको बैलेंस कर लेते हैं। ठीक है भाई, ये हमारी होगी 4.7, जिसका नाम है अपने पास कितना, क्यू आर। ठीक है भाई, ये क्यू है, ये आर है। ठीक है, और ये अब हमने क्या करना है भाई, इसको बोलना है कि 120 डिग्री बनाने के बाद क्यू पे इसको 2.8 सेंटीमीटर जितना खींच लेना भाई। हम क्या करेंगे, अब कंपास लेंगे, कंपास की हेल्प से 2.8 सेंटीमीटर ओपन कर लेते हैं भाई इसको स्केल की हेल्प से। ये हमने 2.8 सेंटीमीटर ओपन कर लिया भाई, 2 5 6 7 और 8, ये रहा यहाँ पे 2.8। जहाँ पर भी ये हमारा टोटल आ जाएगा, इसको हमने क्या करना है, यहाँ रखना है और इसको कट कर देना भाई यहाँ से। अब जहाँ पे कट किया ना, इसको हमें क्या करना है, यहाँ पर पूरे का पूरा डार्क कर देना है इसको, जहाँ तक हमने डॉटेड लाइन बनाई है इसको हम क्या करेंगे यहाँ पे डार्क कर देंगे ड्रॉ। ठीक है, तो हमने यहाँ पे क्या कर लिया, ये हमने इसको डार्क ड्रॉ कर लिया। ठीक है, तो जिस पॉइंट को हमने डार्क ड्रॉ किया उस पॉइंट का नाम रख देना हमने यहाँ पे पी क्यू नाम है ना भाई, तो यहाँ पे पी क्यू रख देते हैं, तो अपना हो गया पी क्यू आर। अब हमने क्या करना है, पी को और आर को सेंटर मानना है और हमने यहाँ पर ड्रॉ करनी है भाई दो आर्क, जिसकी लेंथ होगी 4.7 और 2.8। जहां पर ये इंटरसेक्ट करेंगे आर्क उस पॉइंट को हम एस नाम दे देंगे, ठीक है। तो सबसे पहले पी पे और क्यू पे सेंटर मान के, तो सबसे पहले लेंथ देख लेते हैं, 4.7 दी है पी से, तो पी से 4.7 मेजर कर लो भाई। ये हमारे पास है 5 6 7, ये हमने यहाँ पे रखी नीडल और ये 4.7 जितना कंपास खोल लिया हमने, ठीक है भाई। यहाँ पे अब क्या करेंगे, पी पॉइंट पे रखेंगे भाई इसको, ठीक है, और आर्क लगा देंगे एक, ठीक है भाई, ये आर्क लगा दिया हमने 4.7 की। अब उसके बाद बोला 2.8 की आर्क लगानी है आपने, तो क्या करते हैं हम 2.8 जितना खोल लेते हैं, ये हमने 2.8 जितना खोल लिया, ये है भाई अपना 2.8। अब क्या करेंगे, इसको क्यू आर पॉइंट पे रखेंगे और इसको काट देंगे जहाँ पे कट कर रहे हैं। जैसे यहाँ पे कट किया तो हमने इसको यहाँ पे काट देंगे। अब क्या करेंगे, यहाँ पर हम इसको सिमिलरली एक दूसरे से मिला देंगे, जहाँ पर ये कट किया ना उस पॉइंट को एक दूसरे से यहाँ पर हम मिला देंगे, ताकि हमारा ये यहाँ पर P Q R S point बन सके। तो यहाँ पर क्या करेंगे, आर पॉइंट ये रहा अपना, इसको मिला देते हैं पहले जहाँ से कट किया उस पॉइंट से, ये हमने इससे मिला दिया। अब मिला देंगे इसको किससे, आर पॉइंट से भी, ठीक है, जो जहाँ पे कट किया ना उसको आर पॉइंट से मिला देंगे, ये हमने इससे मिला दिया। तो हमारे पास यहाँ पर बन गया भाई ये पी क्यू आर, और इसका नाम दे देंगे हम यहाँ पे एस पॉइंट। क्या नाम दे देंगे भाई, एस पॉइंट। और हमने यहाँ पे इसको ड्रॉ कर दिया कि हमारा ये एस पॉइंट हो जाएगा, ठीक है। अब इसकी लेंथ लिख लेते हैं, अगर ये 4.7 है तो ये भी कितना था भाई हमारा 4.7, ये कितना था 2.8 है तो ये भी हमारा 2.8 सेंटीमीटर होगा, ठीक है भाई, सेंटीमीटर भी लिख देते हैं। चलो ये हमारा यहाँ पर भाई क्वेश्चन नंबर 10 कंप्लीट हो चुका है। इसकी कंस्ट्रक्शन हमने यहाँ पे ऐसे करनी थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन अभी अपने पास क्वेश्चन नंबर 11। क्वेश्चन नंबर 11 में देखो क्या दिया भाई हमें, कंस्ट्रक्ट करना हमने यहाँ पर एक पैरेललोग्राम को जिसका नाम है A B C D, in which B C की लेंथ हमें 5.5 सेंटीमीटर दिया भाई, सी डी की हमें 3 सेंटीमीटर दिया है और डायगोनल भी दिया हमें अब की बार बी डी जिसकी लेंथ है 6 सेंटीमीटर, ठीक है भाई। अब हमने यहाँ पे क्या करना है, ड्रॉ करना है इसको। देखो सबसे पहले कंस्ट्रक्शन में क्या करना होगा, कंस्ट्रक्शन में हमें बोला कि एक लाइन सेगमेंट बनाओ जिसकी लेंथ हमें कितनी दी है, बी सी की 5 सेंटीमीटर। तो क्या करते हैं भाई, स्केल की हेल्प से यहाँ पर हम ड्रॉ करेंगे एक 5 सेंटीमीटर की लाइन को, ठीक है भाई। यहाँ पे स्केल की हेल्प से यहाँ पे 5 सेंटीमीटर जितनी एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। तो क्या करेंगे, यहाँ पर ड्रॉ कर लेते हैं भाई हम यहाँ पर एक 5 सेंटीमीटर जितनी लाइन। तो ये हमने यहाँ पे ड्रॉ कर लिया है 5 सेंटीमीटर की लाइन। यहाँ पे स्केल पे हमने 5 सेंटीमीटर की लाइन ड्रॉ कर ली है भाई, जिसका नाम रखेंगे हम यहाँ पर क्या, बी सी। क्या रखना भाई इसका नाम, बी सी रखेंगे।
बी सी और 5 सेंटीमीटर इसकी लेंथ थी अपने पास। उसके बाद बोला क्या इन्होंने कि आपने क्या करना है, with centre B and C, B और सी को सेंटर मानना आपने, रेडियस 6 और 3 के साथ हमने ओपन करके कंपास को आर्क लगा देनी है। तो सबसे पहले क्या करेंगे मैं यहाँ पे भाई कंपास की हेल्प से हम आर्क लगा देते हैं। पहले बोला 6 और फिर बोला 3, तो पहले 6 की ही लगा देते हैं भाई, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, 6 जितनी कंपास ओपन करेंगे, ये हमने कर ली कंपास ओपन, ठीक है भाई। कंपास ओपन करने के बाद बी को सेंटर मानना है और सी की तरफ लगाना है, ठीक है। तो ये हमने ऐसे लगा दी आर्क एक, ठीक है भाई। उसके बाद फिर बोला कि सी को आपने किसको, सी को आपने कितना खोलना है भाई, 3 सेंटीमीटर तक। तो 3 सेंटीमीटर तक ओपन कर लेते हैं अभी कंपास को। ये कर लिया हमने 3 सेंटीमीटर तक, इसको ओपन यहाँ पे रखेंगे और 3 सेंटीमीटर जितना ओपन करके आपने सी पॉइंट पे रखना है आर्क को, नीडल को सॉरी, और उसको कट कर देना भाई। ये हमने यहाँ पे से कट कर दिया। अब जहाँ पर भी कट हुआ ना उसको आपने क्या करना, डार्क लाइन के थ्रू आपने वहाँ पर लाइन खींच देनी है अभी। तो सबसे पहले यहाँ से बी से ही खींच देते हैं, चलो। तो ये हमारा यहाँ पर पॉइंट आया है, यहाँ पे कट किया है और इसको बी पॉइंट से मिला देंगे डार्क लाइन के थ्रू। ये हमने बी से मिला दिया इसे, और इसको फिर मिला देना भाई सी से, किससे, सी से भी मिला देना है जहाँ पर ये कट किया था। तो हमने यहाँ तक कर लिया भाई इसको, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, नेक्स्ट लाइन देखते हैं क्या बोला है। हमने बोला था ना बी डी और सी डी को मिला देना, ये बी डी है भाई, यहाँ पे कौन सा पॉइंट है, डी है, तो बी डी को मिला दिया और सी डी को भी मिला दिया, ज्वाइन कर दिया, ये पॉइंट भी हो चुका अपना। अब नेक्स्ट में देखो क्या बोला, फोर्थ पॉइंट में आपने अब बी और डी को, किसको, बी और डी को सेंटर मानना है और आपने 3 और 5 सेंटीमीटर की एक आर्क खींचनी है। पहले बी पे 3 सेंटीमीटर की और डी पे 5 सेंटीमीटर की आर्क खींचेंगे, ठीक है भाई। तो सबसे पहले क्या करते हैं, कंपास की हेल्प से यहाँ पर हम 5 और 3 सेंटीमीटर ओपन कर लेते हैं। इसको पहले करते हैं भाई 3 सेंटीमीटर, मेरे ख्याल से 3 था, हमने पहले ओपन किया था ना इसे, तो 3 सेंटीमीटर था ये, हम्म, 3 सेंटीमीटर था। तो इसी की हेल्प से बस अब बी पॉइंट पे रखेंगे और एक आर्क लगा देंगे यहाँ पे भाई 3 सेंटीमीटर की। ये हमने आर्क लगा दी यहाँ पे 3 सेंटीमीटर की, ठीक है। अब क्या बोला इन्होंने कि आपने 5 सेंटीमीटर ओपन करना है इसे, कितना, अब यहाँ पे रखेंगे इसको 5 सेंटीमीटर यहाँ पे ओपन कर लेंगे और उसके बाद क्या कर लेंगे भाई, आर्क लगा देंगे हम इसको यहाँ पे रख के पॉइंट को। तो यहाँ पे रखते हैं हम इसको और यहाँ पर डी पॉइंट पे रख लेंगे यहाँ पे और इसे ओपन करके भाई यहाँ पर हमने आर्क लगा देनी है 5 सेंटीमीटर की, ठीक है भाई। ये 5 सेंटीमीटर की हमने यहाँ पे आर्क लगा दी। अब क्या करते हैं, इन दोनों पॉइंटों को जोड़ देते हैं भाई, बोला आगे ज्वाइन कर देना, और इस पॉइंट का नाम होगा हमारे पास ए पॉइंट। क्या नाम होगा भाई, ए पॉइंट। तो पहले मिला देते हैं, बाद में करेंगे ज्वाइन इन्हें, बाद में इनका नाम करते हैं। तो यहाँ पर हमने क्या कर दिया, इस पॉइंट के ऊपर रखा और इसको बी पॉइंट से मिला दिया। उसके बाद क्या करेंगे, इसी को हमने मिलाना है किससे, डी पॉइंट से। तो हमने क्या किया, यहाँ पे इसको ओपन किया और डी पॉइंट से इसे मिला दिया, ठीक है भाई। तो ये बन चुका हमारे पास नाम रख लेते हैं चलो इसका ए नाम है। तो ए बी सी और डी ये हमारे पास बन चुका है भाई पैरेललोग्राम ए बी सी डी। इसकी लेंथ 5 है तो इसकी भी आपको पता है 5 सेंटीमीटर होगी। इसकी लेंथ 3 सेंटीमीटर है तो इसकी लेंथ भी अपने पास कितनी होगी भाई, 3 सेंटीमीटर होगी, ठीक है। तो हमारे पास ये कंस्ट्रक्शन थी जो हमने कर लिया कंप्लीट। नेक्स्ट हमें दिया भाई क्वेश्चन नंबर 12। क्वेश्चन नंबर 12 में देखो क्या बोल रहा है, कंस्ट्रक्ट करना हमने एक parallelogram A B C D naming है इसका, जिसके अंदर हमें ए बी की वैल्यू 4.8 सेंटीमीटर दी है, बी सी की वैल्यू 3.5 सेंटीमीटर और डायगोनल भी दिया हमें ए सी जिसकी लेंथ है 5.4 सेंटीमीटर। तो हमें कंस्ट्रक्ट करना भाई, कंस्ट्रक्शन में देखो सबसे पहले क्या करना होगा हमें, हमें करना है ड्रॉ एक लाइन सेगमेंट जिसकी लेंथ है ए बी की 4.8 सेंटीमीटर। तो सबसे पहले क्या करेंगे हम यहाँ पर एक लाइन सेगमेंट ड्रॉ कर लेते हैं भाई जिसकी लेंथ हमें कितनी दी है यहाँ पे 4.8 सेंटीमीटर। तो क्या करेंगे यहाँ पे कंपास सॉरी इसके स्केल की हेल्प से 4.8 सेंटीमीटर जितनी लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। ये 4.5, 6, 7 और 8 यहाँ पे हमारे पास लग जाएगा। इसको यहाँ से ड्रॉ कर लिया हमने, ये होगी हमारे पास 4.8 सेंटीमीटर की लेंथ वाली लाइन, ठीक है भाई। इसका नाम रख लेते हैं 4.8 सेंटीमीटर है और नेमिंग क्या थी भाई इसकी, ए और बी। उसके बाद देखो हमें क्या बोला भाई, हमें बोला गया कि ए और बी को आपने पॉइंट मानना है, रेडियस 5.4 और 3.5 जितनी आपने लेंथ खींच देनी है भाई, आर्क लगा देना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, स्केल और कंपास की हेल्प से लेंथ ओपन कर लेते हैं। पहले बोला 5.4 और फिर बोला 3.5, तो पहले 5.4 खोल ओपन कर लेते हैं। ये हमने 5 ले लिए हैं यहाँ पे भाई, और 5 के बाद ये 4 आ गए यहाँ पे, ठीक है। तो 5.4 जितनी हमने ओपन कर लिए कंपास, और इसको हमने लगा देना अब यहाँ पे ए पॉइंट पे रखोगे आप, और ए पॉइंट पे रख के आपने क्या करना है, सिंपली आर्क लगा देनी है एक भाई, ठीक है। ये हमने आर्क लगा दी। उसके बाद क्या करना है, बी पॉइंट पे रखना है और कंपास ओपन करनी है भाई 3.5 अब की बार कितनी करनी है, 3.5 ओपन कर लेंगे यहाँ पे। ये रहा हमारा 3 और ये हो गया 5 पॉइंट, ठीक है। और ये हमने यहाँ पे इतनी ओपन कर लिया। इसको क्या करेंगे अब बी पॉइंट पे रखेंगे और यहाँ पे आपने क्या कर देना है, ओपन कर लेना है और इसको अब यहाँ से काट देंगे ऐसे, ठीक है। अब जिस भी पॉइंट पे कटा है ना ये, आपने क्या करना है, इसको मिला देना भाई ए पॉइंट से और बी पॉइंट से। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, ए पॉइंट ये रहा अपना, और जहाँ पे कट किया वहाँ पर क्या करेंगे, इसे मिला देते हैं भाई ए पॉइंट से, डार्क लाइन के थ्रू मिला देना है। ये इससे मिला दिया। अब इसको भी मिला देते हैं अभी इस पॉइंट से, बी पॉइंट से। तो यहाँ पे इसको बी पॉइंट से मिला दिया, ठीक है भाई। हमने ए बी और इस पॉइंट का नाम रखा भाई सी, क्या रखा है सी, तो ये पॉइंट हो गया अपना सी। अब बोला भी था उन्होंने कि अब मिलाने के बाद ए सी और बी सी को ज्वाइन कर देना, जो हमने कर दिया, ए सी को और बी सी को ज्वाइन कर दिया भाई हमने यहाँ पर। अब क्या करेंगे यहाँ पर हम सिंपली ए बी सी तो हो गया, अब हमने नेक्स्ट देखना है भाई क्या करना है। नेक्स्ट में बोला इन्होंने आपने कंपास की हेल्प से ही ड्रॉ कर लेनी है भाई अपने कितनी आर्क। देखो again with the centre A and C, अब हमने ए और सी को सेंटर मानना है, रेडियस 3.5 और 4.8 लेनी है। तो 3.5 तो मेरे ख्याल से पहले खुली हुई है अपनी, देख लेते हैं एक बार चेक कर लेते हैं। थ्री पॉइंट फाइव हाँ भाई 3.5 हमारी पहले ही ओपन है, तो इसको क्या करते हैं, ए पॉइंट पे रखते हैं और आर्क लगा देते हैं भाई यहाँ से जहाँ भी लगेगी अपनी, ये लगी अपनी आर्क, ठीक है भाई। अब बाकी कितना बोला इन्होंने, 4.8, कितना बोला भाई, 4.8 जितना ओपन कर लेना अपने यहाँ से, 4.8 जितना। तो क्या करोगे आप, 4.8 ओपन कर लोगे, 4 5 6 7 8 यहाँ तक आ गया। और उसके बाद आपने क्या कर लेना, ओपन कर लेना इसको सिंपली। तो यहाँ पे हमने इसको सिंपली ओपन कर लिया। अब क्या करेंगे, इसको सी पॉइंट पे रखेंगे भी और आर्क लगाएंगे। ये रहा हमारे यहाँ पे सी पॉइंट जो भी बनाया था हमने, इसके ऊपर रख के आपने क्या करना है, कट कर देना बस इसको सिंपली, ठीक है। ये हमने इसको कट कर दिया। अब जहाँ पर भी कट हुआ ना, इसी पॉइंट को हमने मिलाना है भाई ए से और सी पॉइंट से। तो क्या करेंगे यहाँ पर, जहाँ पे कट किया ध्यान से आपने मिला देना उसे ए और सी पॉइंट से। तो यहाँ पे कट कर रहा हमारा ए पॉइंट ये रहा अपना, और सी पॉइंट से भी मिलाएंगे इसे। तो पहले ए से मिला देते हैं, तो ये हमने ए पॉइंट से मिला दिया। अब इसको मिलाते हैं भाई सी पॉइंट से, ये हमारा थोड़ा सा टिल्ट हो जाएगा ये यहाँ पे ऐसे। अब क्या करेंगे, इसको मिला देते हैं अभी सी पॉइंट से, ठीक है। तो हमने ये मिला दिया, तो हमारा क्या बन गया भाई यहाँ पे, ये ए बी सी और ये नाम था डी, बाद में लिखा भी हमने यहाँ पे क्या कर देना है, ए डी पॉइंट पे इंटरसेक्ट करेंगे और ज्वाइन कर देंगे ए डी और सी डी को भी, ठीक है भाई। हमने इसको ज्वाइन भी कर दिया बाद में। तो अब यहाँ पे क्या हो जाएगा अपने पास, ए बी सी और डी हमारे पास यहाँ पे बन चुका है क्वाड्रिलेटरल, ठीक है भाई, जिसका नाम है पैरेललोग्राम बन चुका है। अब इसके ऊपर लेंथ लिख देते हैं 4.8 है, तो ये भी हमारे पास 4.8 सेंटीमीटर हो जाएगा। बी सी हमारे पास कितना भी यहाँ पर, बी सी की हमें लेंथ दी हुई थी कितनी, 3.5, ठीक है। तो अगर ये 3.5 सेंटीमीटर है तो हमारे पास ये भी 3.5 सेंटीमीटर हो जाएगा, ठीक है भाई। ये भी 3.5, ये भी 3.5। बीच का जो डायगोनल था उसकी लेंथ हमारे पास कितनी थी भाई, यहाँ पर एसी की जो लेंथ थी हमारे पास हो जाएगी यहाँ पर 5.4 सेंटीमीटर हमारे पास यहाँ पे इसकी लेंथ हो जाएगी, ठीक है भाई। यहाँ पर हमारा एक question A B C D जो क्वाड्रिलेटरल पैरेललोग्राम था वो कंस्ट्रक्ट हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन अभी अपने पास क्वेश्चन नंबर 13। क्वेश्चन नंबर 13 देखो कैसे करना भाई यहाँ पे, Construct a parallelogram A B C D in which diagonal हमें ए सी 5.6 सेंटीमीटर दिया हुआ है यहाँ पर, और साथ ही साथ डायगोनल बी डी भी दिया है जिसकी लेंथ 6.2 सेंटीमीटर है। अब एंगल देखना हमने यहाँ पे इनके बीच में कितना बना हुआ भाई, 60 डिग्री का, तो एंगल भी दिया हुआ हमें यहाँ पे, ठीक है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे भाई, यहाँ पे कंस्ट्रक्शन में एक लाइन सेगमेंट ड्रॉ कर लेते हैं ए सी जिसकी लेंथ हमें दी यहाँ पर 5.6 सेंटीमीटर। तो क्या करेंगे भाई यहाँ पर हम 5.6 सेंटीमीटर की एक लाइन ड्रॉ करते हैं यहाँ पे। तो हमने क्या कर देना है यहाँ पे 5.6 सेंटीमीटर की एक लाइन ड्रॉ कर देनी है। ये रहा हमारे पास 5.6, ठीक है। अब क्या करेंगे, इसको ड्रॉ कर लेते हैं, थोड़ा आगे कर लेते हैं इसको, यहाँ से बना लेते हैं। 5.6 सेंटीमीटर की लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। 5 हो गया, ये 6 हो गया यहाँ पे, और ये बन गया हमारे पास यहाँ पे 5.6 सेंटीमीटर की एक लाइन, ठीक है। नेमिंग कर लेते हैं इसकी, नेमिंग जगह दी हमें यहाँ पर, क्या नाम दिया इसका, ए सी दिया हुआ, ठीक है। तो हम रख लेते हैं इसका नाम ए और सी। उसके बाद क्या बोला है, बाइसेक्ट करना है इसको, परपेंडिकुलर बाइस, परपेंडिकुलर बाइसेक्ट करना है इसे ईच अदर एट ओ पे। अब परपेंडिकुलर बाइसेक्ट क्या होता है भाई, देखो ध्यान से हमने क्या करना है, परपेंडिकुलर आगे आने वाले क्वेश्चनों में जो नेक्स्ट एक्सरसाइज करेंगे उसमें भी हमें परपेंडिकुलर बाइसेक्ट करना होगा। तो इस क्वेश्चन को ध्यान से समझना भाई, इस एक्सरसाइज से थोड़ा डिफरेंट क्वेश्चन है, ठीक है। बाकी तो क्वेश्चन सारे इजी थे, थोड़ा डिफरेंट है इनसे। तो क्या करेंगे, आपने कंपास लेनी है, जो आपने लेंथ खींची है ना, इस लाइन को क्या करना, हाफ से ज्यादा कंपास, देखो मैंने हाफ से ज्यादा ओपन कर लिया इसको। अब ए पॉइंट पे नीडल रखनी है और आर्क लगा देनी है ऊपर भी और नीचे भी, एक यहाँ पे आर्क लगा देंगे ऐसे और एक आर्क लगा देंगे नीचे की तरफ ऐसे, ठीक है भाई। आपने क्या कर देना है, दो आर्क लगा देनी है कंपास को हाफ से ज्यादा ओपन करके, जैसे नीड जो हमने टोटल लेंथ है ना इसके हाफ से ज्यादा ओपन करके ऊपर भी और नीचे भी आर्क लगा देनी है। सिमिलरली कंपास को इतना ही ओपन रहने देना है और आपने सी पॉइंट पे रखना है नीडल को और कट कर देना है। एक बार यहाँ पे कट कर देंगे और एक बार इसको इस वाली लाइन से कट कर देंगे, ठीक है भाई। ये हमने यहाँ से कट कर दिया। अब क्या करेंगे, अब जहां पे कट हुआ है ना इसको क्या करेंगे, रफली ड्रॉ करेंगे। यहाँ पे क्या करेंगे भाई, रफली हमने ड्रॉ कर लेना है इसको, जहां पे कट करके गया ना ये, इसको हम यहाँ पे रफली जहां से कट करके जाएगा उसको हमने रफली यहाँ से एक लाइन लगा लेनी है बीच में से भाई, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे रफली लाइन लगा लेते हैं यहाँ पे, जो कि मैंने ऐसे लगा दिया भाई, ठीक है। ये हमारी रफली लाइन हो चुकी है। अब जो हमारा बना है ना ये, ये हमारा क्या है यहाँ पे एक परपेंडिकुलर बाइसेक्ट हुआ है यहाँ पे, ठीक है। इसी को बोलते हैं परपेंडिकुलर बाइसेक्ट करना। अब क्या करेंगे यहाँ पर हम इजीली, सिंपल है, अब जहां पर हमारा ये पॉइंट आया कट के, ठीक है, इस पॉइंट के ऊपर नीडल रखना भाई। देखो हमने क्या बोलता है, जो यहाँ पे कट करेगा ना इस पॉइंट का नाम हमारा क्या होगा यहाँ पे, ओ पॉइंट होगा। क्या होगा ये, इसका नाम रख लेते हैं, चलो ये हमारा होगा ओ पॉइंट। ये हमने यहाँ पे इसको ओ पॉइंट बना दिया भाई, ठीक है, ये हमने इसको ओ पॉइंट बना दिया। अब क्या करेंगे सिंपली, इन्होंने बोला कि अब आपको ओ पॉइंट के ऊपर ड्रॉ करनी है एक line making an angle of 60 degree, 60 degree angle बनाना है ओ पॉइंट के ऊपर। तो आपने क्या करना है, सिंपल है बिल्कुल, नीडल को रखोगे ओ पॉइंट के ऊपर, ठीक है भाई, ये रख दिया हमने। और यहाँ पे आपने क्या करना है, एक आर्क लगा देनी है भाई, इस साइड से लगा दो चाहे उस साइड से, आपकी मर्जी है, इस साइड से लगा लेते हैं, चलो ये आपने आर्क लगा दी यहाँ पे, ठीक है भाई। अब क्या करना आपने ओ पॉइंट पे यहाँ पे जहाँ पे कट किया था स्टार्टिंग से इस पे रखना है और कट कर देना है। ये आपका हो जाएगा भाई यहाँ पर कितना, ये हो जाएगा आपका 60 डिग्री एंगल। अब आपने क्या करना है, 60 डिग्री एंगल तो बन चुका अपना। अब क्या करेंगे, रफली लाइन ड्रॉ करते हैं इससे भाई, ये हमने क्या कर देना है, रफली लाइन जहां से कट करके गया ना बीच से बिल्कुल यहाँ से हमने निकालना और इसको हम यहाँ पे क्या करेंगे, रफली लाइन यहाँ पे ड्रॉ कर देंगे, ठीक है भाई। तो हमने यहाँ पे रखना है रफली लाइन ड्रॉ करने के लिए और यहाँ पे क्या करेंगे, इसको यहाँ से भी कट करते हुए हम यहाँ पे क्या करेंगे कि लाइन ड्रॉ कर देंगे इजिली। आपने इसको अभी भी डोटेड ही रखना लाइन को, क्योंकि अभी इसके बाद हम इसकी लेंथ मेजर करके इसको फिर कट करेंगे, ठीक है भाई। बस आपने अभी डोटेड लाइन रखनी है थोड़ा। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, डोटेड लाइन को खींच देते हैं बोथ साइड।
तो हमने खींच दिया, ज़्यादा लंबी भी नहीं खींचनी है, थोड़ी खींच लेना। ये हमने डॉटेड लाइन को यहाँ पे ड्रॉ कर लिया। अब उसके बाद देखते हैं हमें क्या करना है। तो हमें क्या दिया हुआ था यहाँ पर, हमें बोला गया था कि जो आपकी लेंथ है टोटल, जो दूसरा डायगोनल, एक तो डायगोनल हो गया हमारे पास ए सी, इसकी लेंथ भी थी 5.6, अभी लिखी नहीं हमने, बाद में लिखेंगे इसको। तो अब क्या करते हैं भाई, यहाँ पर हम टोटल लेंथ दूसरे डायगोनल की थी 6.2, कितनी थी भाई 6.2। तो आपने क्या कर देना है, कट कर देना है इसको 6.2 को दो पार्ट में, दो से डिवाइड करेंगे तो 3.1 आएगा। तो आपने क्या करना है, अब कंप, कंपस और स्केल की हेल्प से 3.1 जितनी लेंथ आपने ओपन कर लेनी है भाई। अब 3.1 जितनी लेंथ हम यहाँ पे ओपन कर लेते हैं, ये होगी हमारे पास 3.1 और ये हो जाएगा यहाँ पे अपना 3.1, ठीक है भाई। कंपस को इतना ओपन करके आपने क्या कर देना है, सिंपली कट कर देना भाई बोथ साइड, जहाँ पे कट करेगी उस लाइन को फिर डार्क कर देंगे। अब एक तो यहाँ पे कट हो रही है इस साइड से, तो ये ठीक है भाई। अब इस दूसरी साइड भी करना आपने, दूसरी साइड कहाँ पे कट कर रही है, यहाँ पे कट कर रही है, ठीक है। तो दोनों साइड अब हमने कट कर लिया। अब क्या करेंगे, इसको डार्क कर देते हैं इजीली बस। तो जहां जहां कट करेगी वहां इसको डार्क कर देते हैं। ये हमने यहाँ पे जहां जहां पे कट करी है उतनी लाइन को डार्क करना, बाकी हमारी डॉटेड ही रहेगी अभी भी। तो ये हो गया हमारा यहाँ से, ठीक है भाई, हमने ये डार्क कर दी। अब बोला क्या आगे, यहाँ तक करने के बाद बोला कि आपने क्या कर देना है, ज्वाइन कर देना है किसको, ए बी को, बी सी को, सी डी को, ए डी को। अब ए तो हमारा हो गया ये, ठीक है। अब इसको कहाँ बी और डी पॉइंट पे करना है, किससे करना है, बी और डी पॉइंट पे। तो ये हमारा जो यहाँ पे कट हुआ ना, इसको पॉइंट को बुलाएंगे हम बी पॉइंट। क्या बुलाएंगे भाई, यहाँ पे बी पॉइंट बुलाएंगे, ठीक है। और जो यहाँ पर कट हुआ है इस पॉइंट को बुलाएंगे हम यहाँ पे डी पॉइंट। तो अब हमने क्या करना है, ए को बी से, बी को सी से, सी को डी से और ए को डी से, सभी को आपस में मिलाना। तो एक एक करके मिला देते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पे सी को मिलाते हैं भाई डी से, सॉरी सी को बी से मिला लेते हैं पहले। तो ये हमने सी पॉइंट रखा, यहाँ पे हो जाएगा अपने पास ये बी से मिल गई। अब बी को किससे मिलाएंगे, ए से मिला देते भी यहाँ पर, ये ए हो गया, ये बी हो गया अपना। तो ये हमने क्या किया, इसको इसको ए से मिला दिया। अब क्या करना है, इसको डी पॉइंट से मिलाना भी, क्या करना है, डी पॉइंट से मिला देंगे इसको सी पॉइंट को, ठीक है भाई। ये हमने सी पॉइंट रखा और ये हमने इसको मिला दिया डी पॉइंट से। अब क्या करना है, डी को मिलाना है ए पॉइंट से, किससे भी, ए पॉइंट से। तो ये रहा हमारा डी पॉइंट और इसको मिला देंगे किससे, ए पॉइंट से। तो ये बन चुका अभी हमारा कौन सा क्वाड्रिलेटरल, ए बी सी डी, ठीक है। जिसके अंदर इसकी डायगोनल की लेंथ देख लेते हैं क्या थी, ऊपर वाले की इस डायगोनल की लेंथ अपने पास भाई 5.6 सेंटीमीटर, 5.6 सेंटीमीटर। और जो ये वाला डायगोनल बना अपने पास, ये वाला जिसका नाम है बी डी, उसकी लेंथ हमें दी थी 6.2। तो 3.1 हमारे पास इस साइड था और 3.1 इस साइड है, हाफ हाफ किया था ना हमने ये, तो टोटल कितना हो जाएगा अपने पास भी ये 6.2 हो जाएगा जो हमें गिवन था, ठीक है। तो आज हमने यहाँ तक क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए भाई। हमारा ये जो 13 क्वेश्चन था ये इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन था, ठीक है। इससे प्रीवियस हमने सारे क्वेश्चन किए इस एक्सरसाइज के, और इस एक्सरसाइज के खत्म होने के बाद हम नेक्स्ट एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे, एक्सरसाइज नाइनटीन बी, ठीक है, ये 19A थी, हम इसके बाद 19B स्टार्ट करेंगे भाई। यहाँ तक अगर आपको कोई भी डाउट आता है या कोई प्रॉब्लम है, कोई क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट भी कर सकते हैं। Thank you.